तो hello and welcome to my channel R A trick में। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि व्हाट्सएप प्रोफाइल का screenshot kaise le न्यू अपडेट के बाद। तो दोस्तों अगर आप अपने व्हाट्सएप को बिल्कुल न्यू अपडेट कर लिए हैं और उसके बाद आप किसी भी फ्रेंड का आप screenshot लेने जाते होंगे उसका प्रोफाइल का, तो आपको यहाँ पर screenshot अलाउ नहीं करता है। देख सकते हैं यहाँ पर आ चुका है डज नॉट अलाउ screenshot, देख सकते हैं। दोस्तों इसी वीडियो के साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं एक फ्रेंड का यहाँ पर screenshot ले रहा हूँ। देख सकते हैं कितना इजीली तरीके से यहाँ पर screenshot आ रहा है। देख सकते हैं यहाँ पर मैं कितना भी screenshot ले रहा हूँ। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही ट्रिक बताऊंगा। दोस्तों does not allow taking screenshot ये प्रॉब्लम तब आएगा जब आप अपने व्हाट्सएप को बिल्कुल न्यू अपडेट कर लेंगे। तो सबसे पहले आप जाइए अपने प्ले स्टोर में या फिर ऐप स्टोर में, और उसके बाद जब आप अपने व्हाट्सएप को अपडेट कर लेंगे उसके बाद दोस्तों जब आप व्हाट्सएप को ओपन करेंगे और उसके बाद दोस्तों जब आप किसी भी फ्रेंड का यहाँ पर screenshot लेंगे तो यहाँ पर उसका screenshot नहीं आएगा, यहाँ पर आ जाएगा does not allow taking screenshot. तो दोस्तों does not allow taking screenshot ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है? तो दोस्तों ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये व्हाट्सएप का एक न्यू प्राइवेसी आ चुका है। क्योंकि पहले क्या हो रहा था कि किसी भी फ्रेंड का प्रोफाइल डीपी का यहाँ पर उसका screenshot ले लेते थे और उसका मिसयूज करते थे, उसके नाम से फेक आईडी बना लेते थे। इसीलिए व्हाट्सएप ने एक न्यू प्राइवेसी लॉन्च किया है जिसके कारण आप किसी भी फ्रेंड का screenshot नहीं ले सकते हैं। तो व्हाट्सएप प्रोफाइल का screenshot लेने के लिए सबसे पहले आपको व्हाट्सएप को ओपन करना है और व्हाट्सएप ओपन करने के बाद दोस्तों जो भी फ्रेंड को आपको screenshot लेना है उस फ्रेंड का यहाँ पर प्रोफाइल डीपी को आपको ओपन करना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं इस फ्रेंड का प्रोफाइल डीपी का screenshot लेकर के आपको दिखा देता हूँ। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर मैं इस प्रोफाइल को ओपन करता हूँ और प्रोफाइल ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से मैं इसका screenshot ले लिया हूँ। लेकिन दोस्तों अगर आपको यहाँ पर अलाउ नहीं करता screenshot लेने का तो फिर आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ से आपको बैक आना है और बैक आने के बाद दोस्तों जो भी फ्रेंड का आपको screenshot लेना है उस फ्रेंड का यहाँ पर आप डीपी ओपन करेंगे और डीपी ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इस तरीके से screenshot ले लेना है। और screenshot लेने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पर गैलरी को ओपन करना है और गैलरी ओपन करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पर इस क्रॉप वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्रॉप पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इस तरीके से आपको क्रॉप करना है और फिक्स करने के बाद दोस्तों यहाँ पर इस राइट पर क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सेव पर क्लिक करना है और सेव पर क्लिक करने के बाद दोस्तों ये प्रोफाइल डीपी का screenshot आपके गैलरी में सेव हो जाएगा।